जब लोकसवा के चुनाव हुए तो तीनों विधानसवा शेत्रों में बारतिय जनता पार्टी के लोकसवा के परत्याशी 15-15 बोटों की लीड से जीते। अचानक एकदम तीनों निर्दिलिय परत्याशी के चुनाव हुए बारतिय जनता पार्टी ने तुरूंत परवाव से तीनों चुनाव गोशित करवाए और मुझे खुशी है कि हमाचल की जनता ने जनवल का साथ दिया और धनवल की प्रैजय हुए देरा विदानसवा शेतर से 25 साल से हम कॉंग्रेस पार्टी वहाँ चुनाव नहीं जीत पा रही थी पार्टी परत्याशी ने कमलेश ठाकुर को वहाँ से टिकट दिया और हाई कमांड ने जो सर्वे करवाया उसके अधार पर वो टिकट दिया गया वहां हमारी जीत हुई ह नालागड में अजाद परत्याशी थे और वहां भी हमारी अभी अन्तिम कॉंटिंग का दोर चल रहा है वहां भी हमारी जीत सुनिश्ची थे हमेरपूर विदानसवा शेतर में जो अन्तिम अभी परणाम में हम थोड़े पिछड़े हुए हैं तो हम कह सकते हैं निश्ची पार्टी की जो 11 दिसंबर 2022 को सरकार बनी थी उस समय 40 सीटे थी वो 40 की 40 सीटे अभी कॉंग्रेस के पक्ष में आई है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ यह जनता की जीत है भगवान के आशिरवाद से देवी देपताओं के आशिरवाद से जिस प्रकार का राजनितिक किया गया 16 महिने से हमने जनता के हित्मे कारे किये और जिस प्रकार की राजनितिक शड़ेंतर का जबाब हमाचल की जनता ने दिया है वो आपके सामने निश्ची तोर पर यह लोगतंतर होता है इसमें मद्दाता बोर डाल कर अपनी भवनाओं का प्रकट करता है और मद्द सवाशेतर में कहीं न कहीं रनिती मद्दाता ने बोट तो बहुत अधिक डाला है बहुत कम बोटों से हम हमिद्पूर में अभी पिछले हैं फाइनल आउटकम पर ही मैं उसके वारे में कहसेता हूं लेकिन दो सीटों पर हम कमफर्टेबल लीड हमने बनाई है और मैं हमाच जलकी जनता का आम लोगों का किसानों का महिलाओं का युवाओं का बहुत भुद धन्यवाद करना चाहता हूं कि जिस परकाज की राजनिती की शुरुवाद भारती जनता पार्टी ने की थी ख्रीदो प्रोकत की राजनिती की शुरुवाद भारती जनता पार्टी ने ख्रीदी की थी थी थाईस फरवरी से जो परदेश में अनेशितता का महौल चल रहा था और पूरो मुख्या मंतरी जहराम ठाकुर जी बार बार कह रहे थे कि चार जुन को दो सरकारे बनेगी और जनता ने आपकी बात को ठुगराया है हमाचल के संदर में जनता के बूर्ड से हम चालिस वधैक चुनकर आए और नोट के दम से हमारी सत्ता को गराने की कोशिश की गए थाईस परवरी को इस बारे में पहला शडंता रचा गया और दिशित्तर बात यहा है कि एक महीना तक नो के नो विधानसवा शेत्तर में अपने गेनी हमाचल की सीमा के बाहर आयनी एक महीना हमाचल की सीमा के बाहर बैठ कर यह पूरव विधैक जो थे वो सरकार गराने का शडंता रच रहे थे और दूसरी बात इन तीन निर्दलिय विधैकों को स्तीफा देने की जूरत क्या बाता ने इसका जवाब दिया और करारा जवाब दिया है